दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Stanley का feeler gauge का सेट। तो इसमें 25 ब्लेड्स आते हैं और ये मैट्रिक जो है feeler gauge है। तो आइए इसे देखते हैं हम। तो ये जो feeler gauge है ये मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ किया था, अराउंड 400 रुपीज़ का सेल में परचेज़ किया था। वैसे इसकी जो प्राइस है वो फाइव टू सिक्स हंड्रेड तक वेरी करती है। तो इसमें जो है पॉइंट ज़ीरो फोर एम एम से वन एम एम तक के जो हैं ब्लेड्स हैं अलग अलग। तो आइए देखते हैं इसको। तो इसमें से हम इसको निकाल लेते हैं बाहर इसके पैकिंग में से। तो इस प्रकार की पैकिंग के साथ आता है। तो इसको साइड में रख लेते हैं पैकिंग। तो इस प्रकार का ये गेज है Stanley का हमारा। थोड़ा फोकस की प्रॉब्लम है यहाँ पर। तो इस प्रकार से गेज हमारा। तो इसमें जो है पॉइंट फोर एम एम से लेके वन एम एम तक के डिफरेंट ब्लेड्स हैं हमारे पास। तो ये सबसे पहले यहाँ पर वन एम एम का है और इसके बाद इसमें जो है, इसमें इसके बाद जो है इसमें पॉइंट फोर एम एम का जो है शुरू होता है। तो इस प्रकार से पॉइंट फोर एम एम का है और ये पूरी तरह से ऑयल में ऑयल लगा है इसमें, मशीन ऑयल, जिससे इसमें रस्टिंग ना हो। वैसे इसमें लिखा है एंटी रस्ट, लेकिन ये खाली कहने की बात है, कभी ना कभी इसमें ज़रूर से रस्ट लग जाएगा। विद जब टाइम से हम इसको यूज़ करेंगे, यूज़ के साथ इसमें रस्ट ज़रूर लगेगा। तो इस प्रकार से इसमें पॉइंट फोर एम एम से सबसे मिनिमम है और मैक्सिमम इसमें वन एम एम है। तो ये जो feeler gauge है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है। यदि आपको spark plug का गैप सेट करना हो, tappet adjustment करना हो, तो जो feeler gauge है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है। और feeler gauge में भी बहुत सारी वेराइटी आती हैं, लोकल भी आते हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के, हाई क्वालिटी के भी आते हैं। तो Stanley काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो इससे कभी भी आप जब मेज़रमेंट लेंगे या किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ का गैप मेज़र करेंगे तो काफ़ी एक्यूरेट आने वाला है। तो मेरे पास यहाँ पर एक spark plug है, ये हमारा हीरो माइस्ट्रो एज का spark plug है। तो इसका भी हम गैप मेज़र करते हैं। तो गैप मेज़र करने के लिए हमेशा जो है feeler gauge का यूज़ होता है। feeler gauge यदि हम ऑटोमोबाइल में देखें, अपनी स्कूटी में यूज़ देखें, तो दो जगह यूज़ मेनली होता है। पहला तो यूज है इसका spark plug का गैप चेक करने के लिए, ठीक है, और दूसरा यूज है इसका हमारा tappet adjustment करने में या वेल्व क्लियरेंस सेट करने में। तो अभी जो हमारे पास spark plug है इसको हम इसका गैप चेक करने वाले हैं। तो इसमें जो माइस्ट्रो एज में जो प्लग का गैप रहता है, spark plug के इलेक्ट्रोड का बीच का गैप, वो पॉइंट सिक्स एम एम से लेके पॉइंट सेवन एम एम तक रहना चाहिए। और यदि इससे कम या इससे ज़्यादा है तो इसका मतलब है इसको एडजस्ट करने की ज़रूरत है। तो अभी हम सबसे पहले पॉइंट सिक्स एम एम का इसमें से ब्लेड निकाल लेते हैं। पॉइंट सिक्स एम एम का हम ब्लेड निकालेंगे इसमें से। Point four, point three five, point four five, point five, point six M M का ब्लेड ये रहा हमारा।
तो अभी इस जो गैप दिख रहा है इसमें हम इसको प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं आप ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड जा रहा है या ये इसके अंदर इंसर्ट नहीं हो पा रहा है। तो इसका मतलब है इसका गैप जो है काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। तो इस गैप को हमको एडजस्ट करने की ज़रूरत है। तो अभी इसका हम यदि हम गैप देखें कि कितना है, तो यदि अभी इसमें पॉइंट सिक्स का तो जा नहीं रहा है, तो हम इससे थोड़ा सा छोटा इसमें डालने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा इसका पतला। तो अभी हमारे पास है पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव का भी इसमें जा नहीं रहा है, सॉरी पॉइंट फाइव फाइव। इसके बाद इसमें हमारे पास पॉइंट फाइव एम एम है, आप पॉइंट फाइव एम एम का जाके देखते हैं तो पॉइंट फाइव एम एम का जा रहा है इसमें। तो मतलब इसका गैप जो है अभी पॉइंट फाइव एम एम के आसपास का है। तो इस गैप को हमको एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो इसका माइलेज जो है वो काफ़ी कम हो जाएगा, क्योंकि spark plug के बीच का जो इलेक्ट्रोड के बीच का गैप है वो इसका बहुत ज़्यादा जो है कम हो गया है, जिससे क्या है कि स्पार्किंग उतनी एडुकेट नहीं हो पाएगी और हमारा माइलेज कम आएगा। तो इस प्रकार से जो ये feeler gauge होते हैं काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं उन डिस्टेंस को मेज़र करने के लिए स्पेशली, जो कि काफ़ी ज़्यादा मिनिमम बहुत ज़्यादा छोटी गैप है, जिनको हम नॉर्मल जो है वर्नियर कैलिपर उनसे मेज़र नहीं कर सकते, तो उस जगह हम जो है feeler gauge का यूज़ करते हैं। तो Stanley का feeler gauge है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। यदि आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं अपने day to day repair work में, जैसे कि टैप बेल्ट क्लियरेंस सेट करने में और spark plug का गैप सेट करने में, तो आप इस प्रकार का एक गेज परचेज़ कर सकते हैं और ये आपको लाइफ टाइम सर्व करेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिलता है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।